समग्र शिक्षा परियोजना के अंतर्गत जिला महासमुंद में स्पेशल एजुकेटर के पदों के लिए जो विज्ञप्ति आई थी, उसके परिणाम की घोषणा की गई है। मैं इस वीडियो में आपके साथ वही बातें शेयर करूँगा। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो पीरियड। कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी सह जिला परियोजना अधिकारी समग्र शिक्षा महासमुंद ये जारी कर रहे हैं इस पत्र को और ये लिखते हैं, राज्य परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा छत्तीसगढ़ रायपुर के पत्र क्रमांक दस सत्यासी दो हज़ार इक्कीस बाईस रायपुर दिनांक चार सात दो हज़ार बाईस के अनुसार समग्र शिक्षा के अंतर्गत भारत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना समावेशी शिक्षा संचालित है। इसके बेहतर क्रियान्वयन के लिए कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के अंतर्गत विकासखंड स्तर पर स्पेशल एजुकेटर के पद हेतु चयनित अभ्यर्थी को उनके नाम के सम्मुख पदनाम एवं स्थान पर निश्चित मानदेय, जो कि बीस हज़ार रुपये प्रति माह होगी, पर निम्न शर्तों के अधीन तीन माह के लिए रखा जाना है। तो ये उन लोगों के जो सूची है उसको दिखाया इसने। उपरोक्त निर्धारित जिला रोस्टर के आधार पर अंतिम चयन सूची, ये अंतिम चयन सूची है महासमुंद में। तो उसमें जो नाम है वो मैं पढ़ देता हूँ। हरीश कुमार साहू है, पहले नंबर पर है, आवेदन क्रमांक छः इनका बताया गया है, अनारक्षित मुक्त कैटेगरी में महासमुंद में। डीलेश्वरी यादव है, चौवालीसवां आवेदन नंबर था इनका और अनारक्षित महिला कैटेगरी में बागबाहरा विकासखंड के अंदर काम करेंगी ये। श्री कौशल पात्रे हैं, आवेदन नंबर इनका आवेदन क्रमांक जो था वो सत्यासी था और अनुसूचित जाति मुक्त में सरायपाली ब्लॉक में ये काम करेंगी आ, काम करेंगे। और अंकित कुमार हैं, ये आवेदन क्रमांक इनका चौंसठ था और ये बसना विकासखंड में काम करेंगे। और अंजू लता आवेदन क्रमांक जिनका बावन था वो पिथौरा ब्लॉक में काम करेंगी। तो इस तरह से ये सूची जो है वो पाँच लोगों की इसने डिक्लेयर की है। कुछ नियम शर्तें आपको बता दूँ इसमें कि ये तीन साल के लिए अस्थायी रूप से की गई नियुक्ति है। भारत सरकार अगर इस स्कीम को आगे जारी रखती है तो उसके हिसाब से इस पर आगे कार्यवाही होगी, लेकिन नियमित नियुक्ति की कोई दावा इसमें नहीं की जा सकती। मानदेय वृद्धि, नियमितीकरण इस तरह के लिए किसी भी तरह का कोई न्यायालयीन प्रकरण ये दायर नहीं कर सकेंगे। एक एग्रीमेंट होगा और एग्रीमेंट के अंदर आपको काम करना होगा। आरक्षण एवं आयु सीमा में जो छूट है वो शासन के जो नियम है उसके हिसाब से दिए गए हैं और ये कुल मिलाकर के चयनित अभ्यर्थी को अब अस्थायी रूप से कार्य पर रखने संबंधी पत्र प्राप्त होने के पश्चात नियत तिथि तक कर्तव्य में उपस्थित होना पड़ेगा, अन्यथा मेरिट सूची में से अगले उम्मीदवार को प्राथमिकता दे दी जाएगी। आपके लिए एक मुश्त मानदेय बीस हजार रुपये प्रति माह का होगा, ये बात लिखी गई है। इसके अलावा आपको किसी तरह के कोई भत्ते की पात्रता नहीं होती और अगर पद त्याग करते हैं तो एक, एक महीने पहले आपको एक नोटिस दिया जाना होगा, अन्यथा एक महीने का आपको वेतन जमा करना पड़ेगा।
और ये जो काम है उसके लिए आपको निर्धारित विकासखंड के विकासखंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में 10 अक्टूबर से पहले पहले कार्यभार ग्रहण करके प्रतिवेदन इस कार्यालय को पहुंचाना सुनिश्चित करें। ये सारी चीज़ें हैं, आपके दायित्वों का भी वर्णन इसमें किया गया है और सारी बातों को इसमें बताया गया है जो आपके इस पूरे पत्र में आप चाहें तो समझ सकते हैं। और एक प्रतीक्षा सूची की भी इसमें नीचे डिक्लेरेशन है, आप उसको भी देख सकते हैं। प्रतीक्षा सूची में भी कुछ नाम है जो अगर ऊपर के लोग ज्वाइन नहीं करेंगे तो नीचे प्रतीक्षा सूची से भी लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा। तो मित्रों, ये थी स्पेशल एजुकेटर भर्ती के बारे में समग्र शिक्षा महासमुंद ने जो लिस्ट जारी की है उसके बारे में। नए नए वीडियोस और नई जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप अपना ख्याल रखिए, साथ में उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।